Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे। आज जो पावरफुल घरेलू उपाय आपको बताने वाली हूँ, इसका यूज करके शरीर में आई कमजोरी, शरीर में आया दर्द, सूजन, कैल्शियम की कमी, हड्डियों में आई कमजोरी, घुटनों में दर्द, कमर दर्द, सीढ़ियां चढ़ने पर सांस फूलना या फिर समय से पहले बाल सफेद हो जाना, बाल बहुत ज्यादा बेजान होना, स्किन पर बहुत ज्यादा ड्राइनेस रहना, इन सभी तकलीफों में ये रेमेडी 100% रिजल्ट देती है। अगर आप इसे लेना शुरू कर देते हैं तो आपकी ये समस्याएं दोबारा कभी नहीं होंगी। आप हमेशा हेल्दी रहेंगे। आपकी उम्र चाहे कितनी भी हो, आप 60 के हैं, 70 के हैं या 80 के हैं, आप इस रेमेडी का इस्तेमाल कर सकते हैं और जरूर करिएगा। दोस्तों, चाहे आप 15 दिन ही करके देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि इन सारी बीमारियां जो मैंने आपको बताई हैं, इनमें आपको कितने अच्छे फायदे मिल रहे हैं। इसके साथ साथ आपकी डायबिटीज क्योर हो जाएगी। तो चलिए एक एक करके जानते हैं इसको बनाना कैसे है, कौन सी चीजों का हमने इसमें इस्तेमाल करना है। दोस्तों, हमने इसमें सबसे पहली चीज जो लेनी है वो है अलसी। अलसी हमारे दिल के लिए बहुत अच्छी होती है। इसमें मौजूद फाइबर नेचुरल तरीके से हमारे शरीर से कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है। हमारे हार्ट की वेन्स में ब्लड क्लॉट्स नहीं बनने देता, ब्लड फ्लो को ये इंक्रीज कर देता है, हार्ट अटैक की समस्या को ये दूर कर देता है। अलसी के अंदर अल्फा लिनोलेनिक एसिड होता है जो कि Arthritis, अस्थमा, डायबिटीज और कैंसर जैसे रोगों में भी बहुत अच्छे से हेल्प करता है। अलसी के अंदर ओमेगा 3 फैटी एसिड की भरपूर मात्रा पाई जाती है। आपको मार्केट में मिलने वाली जितनी भी चीजें हैं उनमें ओमेगा 6 मिलेगा और ओमेगा 6 हमारे लिए फायदेमंद नहीं है। सिर्फ और सिर्फ ओमेगा 3 फैटी एसिड ही हमारे हार्ट, हमारे दिल के लिए फायदेमंद है, हमारी स्किन के लिए फायदेमंद है। अगर आप अपनी आंखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं, दिल को तंदुरुस्त करना चाहते हैं, स्किन पर ग्लो लाना चाहते हैं, तो इन सब की सब तकलीफों के अंदर ओमेगा 3 फैटी एसिड काफी अच्छा है, जो कि अलसी के अंदर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, काफी अच्छी क्वांटिटी में पाया जाता है। इसके अलावा इसमें मौजूद अमीनो एसिड ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करते हैं, ये हमारी हार्ट बीट को भी ठीक करते हैं। इसके अलावा अगर आप मोटापे से परेशान हैं तब भी ये अलसी के अंदर पाया जाने वाला फाइबर हमारी फैट को रिड्यूस करने में मदद करता है। दोस्तों, बात करते हैं दूसरी चीज की। बस इसके बाद एक और चीज है और ये रेमेडी तैयार हो जाएगी। दोस्तों, दूसरी चीज बताने से पहले मैं आपको एक छोटी सी जानकारी और देना चाहती हूँ कि अगर बहुत मोटे हैं और आइडियल वेट पर आना चाहते हैं, आपके घुटनों में दर्द रहता है, आपका पेट अच्छे से साफ नहीं होता, आपकी बॉडी में मसल पेन रह रहा है, आपको दिल से संबंधित कोई समस्या है, बुरा कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है या फिर आंखों की रोशनी दिनों दिन कमजोर हो रही है, ये सारी समस्याओं को अगर आप नेचुरल तरीके से और मेरे सिस्टम के द्वारा ठीक करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर एक नंबर दिखाई दे रहा है, तुरंत इसके व्हाट्सएप पर आप मुझे यस लिखकर भेजिएगा, मेरी कॉल आएगी और मैं आपको बताऊंगी कि आपने इन सभी समस्याओं को बड़े ही सिस्टम से, बड़े ही आसान तरीके से कैसे ठीक करना है। तो चलिए दोस्तों, अब बताती हूँ दूसरी चीज कौन सी है, वो है बादाम।
बादाम के अंदर iron, calcium, phosphorus, vitamin E काफी अच्छी मात्रा में होता है। इसमें कैल्शियम हमारे दांतों और हड्डियों को मजबूत करने का काम करता है। मैग्नीशियम हमारी मांसपेशियों को मजबूत करता है। आयरन हमारे अंदर खून की कमी नहीं होने देता। विटामिन ई हमारी स्किन को, हमारी बॉडी को फ्री रेडिकल से बचा कर रखता है। ब्लड प्रेशर के पेशेंट के लिए ये बहुत ही अच्छा होता है अगर आप रोजाना इसे भिगोकर सेवन करते हैं, क्योंकि बादाम के अंदर पोटेशियम ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करने का काम करता है। अगर आपको नींद ना आने की समस्या है तब भी आपने बादाम को भिगोकर रोजाना सेवन करना है। बादाम के अंदर फास्फोरस और कैल्शियम अच्छी मात्रा में होता है, जो कि हड्डियों के विकास के लिए यानी कि छोटे बच्चों के लिए और हड्डियों को मजबूत करने के लिए काफी अच्छा है। तो मजबूत करना है तो यंग और जो एज्ड हो चुके हैं वो भी इसका इस्तेमाल जरूर करें। दोस्तों, ये हमारे जो ब्रेन होता है उसके लिए काफी अच्छा होता है। जिन लोगों में भी मसल बहुत वीक हो चुके हैं, महिलाओं के अंदर मांसपेशियों में दर्द लगातार रहता है या फिर किसी की भी इम्यूनिटी कमजोर हो चुकी है, रोगों से लड़ने की क्षमता कमजोर हो चुकी है, तो इन सभी के लिए ये बादाम काफी अच्छे हैं। और लास्ट चीज जो इसमें लेने वाले हैं वो बहुत ही जबरदस्त है और वो है भुने हुए तिल। आप चाहे तो काले रंग के लीजिए, आप चाहे तो सफेद रंग के लीजिए। तिल न केवल हमारी हड्डियों को मजबूत करते हैं, हमारी बॉडी में से यूरिक एसिड को बाहर करते हैं, बल्कि ये हमारी मांसपेशियों को स्ट्रॉन्ग करने के लिए काफी अच्छे हैं। जिस इंसान के अंदर कैल्शियम की कमी है, कैल्शियम की डेफिशिएंसी है और रोजाना इसके लिए कोई दवाई खाई जा रही है या फिर अलग-अलग तरीकों को इस्तेमाल किया जा रहा है, तो उनके लिए स्पेशली ये तिल वाली रेमेडी रामबाण साबित होने वाली है। अगर आपने इसे 15 दिन कर लिया तो 15 दिन के बाद मुझे अपने रिजल्ट जरूर बताइएगा कमेंट करके कि आपको कितना अच्छा रिजल्ट मिला। और लास्ट चीज ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसके अंदर मिठास के लिए धागे वाली मिश्री मिक्स कीजिएगा, अगर नहीं करना चाहते तो कोई जरूरी नहीं है। आपने कितनी मात्रा में लेना है इन सभी चीजों को और कब सेवन करना है अब वो जान लेते हैं। आपने 50 ग्राम अलसी लेनी है और इसे ड्राई रोस्ट कर लीजिए, यानी भून लीजिए बिना किसी तेल बिना किसी घी के। उसके बाद आपने 50 ग्राम ही तिल लेने हैं और तिल को भी भून लीजिए, ड्राई रोस्ट कर लीजिए। इसके बाद आपने आलमंड लेने हैं, बादाम लेने हैं 50 ग्राम और इसे भी आपने ड्राई रोस्ट कर लेना है, भून लेना है। इन तीनों चीजों को जब ये ठंडी हो जाएं तो अलग-अलग पाउडर बना लीजिए और एक साथ एक डिब्बी में भरकर रख लीजिए। दोस्तों, जो ये तैयार हुई रेमेडी है इसका इस्तेमाल अगर आपने 15 से 20 दिन रोजाना करना है, कब करना है ये मेन बात है। करने का जो समय होगा वो आपने इसका इस्तेमाल दिन में करना है, यानी कि जब आपने नाश्ता कर लिया है, 10 या 11 बजे है और आपको भूख लग रही है और आप सोच रहे हैं कि ऐसी कौन सी चीज ली जाए जो कि हेल्दी भी हो और हमारी बीमारियों को भी ठीक करे, तो उस टाइम पर आपने एक चम्मच इसका लेना है और गुनगुने दूध के साथ सेवन करना है। आपकी जो सभी रोग मैंने आपको बताए हैं अलग-अलग, जिनके लिए लोग अलग-अलग दवाई खाते हैं, कमर दर्द, दिल की समस्या, कोलेस्ट्रॉल, घुटनों में दर्द होना या बालों का झड़ना, स्किन पर ग्लो ना होना, तो ये सारी की सारी समस्याएं इस रेमेडी से ठीक हो जाएंगी। पर आपने इस रेमेडी का इस्तेमाल रात को नहीं करना, because इसका पचना जरूरी है और पचने के लिए हमारा दिन होना जरूरी है। दोस्तों, रात के समय हमारी बॉडी रिपेयर होती है, लेकिन दिन के समय खाना पचने की प्रोसेसिंग फास्ट होती है। तो आपने इस रेमेडी का इस्तेमाल जरूर करना है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी, आपके काम की है, तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आपके कोई भी सवाल है तो आप जरूर पूछिए। वैसे अपनी तरफ से मैंने सारे सवालों के जवाब देने की कोशिश की है, फिर भी अगर आपके कोई सवाल है तो जरूर पूछिएगा, आपके हर एक सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।